नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन भी प्रेस कर दीजिए। पिछले वीडियो में हम लोगों ने ACCIDENT के बारे में पढ़ा था कि ACCIDENT किसको कहते हैं और उसके क्लासिफिकेशन में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो ये मेनली पांच पार्ट्स में डिवाइड थी: train accident, yard accident, indicative accident, equipment failure और अनयूजुअल इंसिडेंट। साथ ही साथ अल्फ़ाबेट के हिसाब से इनको ए से आर तक कई कैटेगरियों में बांटा गया है, जिसमें कि आई और ओ नहीं है, बाकी अल्फ़ाबेटिकल इनको डिवाइड किया गया था। अल्फ़ाबेटिकल में class A, class B, class C, class D, इन सब के बारे में आपको बताया गया था। साथ ही साथ ये भी बताया गया था कि जैसे क्लास ए में ए वन से लेकर ए फाइव तक कई सब क्लास है और क्लास बी में जैसे बी वन से बी सेवन तक कई सब क्लास हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इन सब क्लास के बारे में पढ़ेंगे। जैसे क्लास ए कोलिजन में आता है तो इसके जो पार्ट्स हैं A one to A five वो किसके बारे में बता रहे हैं, इसके बारे में ये आज का वीडियो है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जैसे क्लास ए को कोलिजन बोलते हैं, यानी जब ट्रेन आपस में टकरा जाती हैं, चाहे आमने सामने से या साइड से, उसको क्लास ए में रखा जाता है। अब इसके कई क्लास हैं, जैसे ए वन। ए वन उस कोलिजन को कहा जाएगा जिसमें कोई ऐसी ट्रेन इन्वॉल्व है जो कि पैसेंजर को लेकर जा रही है। साथ ही साथ जब वो ट्रेन लड़ रही है तो उसमें या तो ह्यूमन लाइफ का लॉस हो जाता है, या कोई गंभीर रूप से घायल हो गया हो, या दो करोड़ से अधिक रेलवे की प्रॉपर्टी डैमेज हो गई हो, या जो हमारी मेन लाइन है वो 24 आवर से अधिक तक इंटरप्ट रही हो। तो ऐसे ही ACCIDENT को क्लास ए वन में रखा जाता है। क्लास ए टू लगभग सेम ही है, बस उसमें यह है कि जो ट्रेन लड़ रही है उसमें कोई भी पैसेंजर को वो नहीं ले जा रही, मतलब जैसे वो मालगाड़ी है। बाकी सारे उसमें रिजल्टिंग वही है कि या तो कोई ह्यूमन लाइफ का लॉस हुआ हो, या कोई गंभीर रूप से घायल हो, या रेलवे की प्रॉपर्टी दो करोड़ से ज़्यादा की डैमेज हो गई हो, या 24 आवर से अधिक आपकी जो है मेन लाइन वो इंटरप्ट रही हो। क्लास ए थ्री क्या होता है, इसमें जो ट्रेन है इन्वॉल्व वो पैसेंजर को तो कैरी कर रही है, लेकिन वो ए वन में नहीं आ रही है, यानी जो ए वन वाली क्राइटेरिया नहीं फुलफिल कर पा रही है और वो ट्रेन पैसेंजर को भी कैरी कर रही है, उसको ए थ्री में रखा जाता है। ए फोर जो है वो ऐसी ट्रेन के कलिजन है जो पैसेंजर को तो कैरी नहीं कर रही है, लेकिन वो ए टू के क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर पा रही है। मतलब कि उसमें अगर, अ, रेलवे की प्रॉपर्टी डैमेज हो रही है तो वो दो करोड़ से कम की ही है, या फिर जो आपकी लाइन इंटरप्ट हो रही है, वो 24 घंटे से कम ही देर में वो लाइन ओपन हो जा रही हो। ए फाइव जो कोलिजन होता है वो शंटिंग करते समय कोलिजन हो गई ट्रेन की, या यार्ड में मार्शलिंग करते समय हो गई, या कोई इसकी साइडिंग में हो गई, तो उसको ए फाइव में रखा जाता है। इसमें कोई ट्रेन इन्वॉल्व नहीं होती है, यानी शंटिंग के समय जो कोलिजन होता है उसको ए फाइव में रखा जाता है। क्लास बी फायर से रिलेटेड है। इसमें टोटल सेवन पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है। जैसे पहला है बी वन। बी वन में ये होता है कि कोई ट्रेन जो पैसेंजर को कैरी कर रही है उसमें आग लगा हो और उस आग के कारण से या तो कोई ह्यूमन लाइफ का लॉस हुआ हो, या कोई गंभीर चोट लगी हो, या दो करोड़ से ज़्यादा की रेलवे की प्रॉपर्टी डैमेज हुई हो, या फिर ट्वेंटी फोर आवर से ज़्यादा लाइन इंटरप्ट रही हो। बी टू जो क्लास होता है फायर का, उसमें ऐसी ट्रेन में फायर होता है जो पैसेंजर को कैरी नहीं कर रही है, लेकिन इसमें भी या तो ह्यूमन लॉस हो रहा है, या कोई गंभीर रूप से घायल हो रहा है, या दो करोड़ से ज़्यादा की रेलवे प्रॉपर्टी डैमेज हो रही है, या ट्वेंटी फोर ओवर से ज़्यादा मेन लाइन आपकी इंटरप्ट रही है। बी थ्री क्लास वो होता है कि पैसेंजर कैरिंग ट्रेन में तो आग लगी है जो कि बी वन क्लास में नहीं आता है, लेकिन रेलवे प्रॉपर्टी की लाश पचास हज़ार या उससे ऊपर का हुआ हो, या रेलवे ट्रैफिक इंटरप्ट रहा हो, या किसी कोच को या वैगन को उस ट्रेन से हम डिटैच कर दें, तो ऐसे को बी थ्री क्लास में रखा जाता है। बी फोर क्लास क्या होता है? सेम ऊपर वाली ही चीज़ है, लेकिन इसमें नॉट कैरिंग पैसेंजर होती है, यानी जो गाड़ी पैसेंजर को नहीं ले जा रही है और वो बी टू में नहीं आ रही है, लेकिन कम से कम पचास हज़ार या इससे अधिक का नुकसान हुआ हो, या ट्रैफिक इंटरप्ट रही हो, या जो कोच है या वैगन है उसको डिटैच करना पड़ा हो, तो वो बी फोर क्लास में आता है। बी फाइव क्लास में वो आते हैं जो फायर ऐसी गाड़ी में लग रहा है जो पैसेंजर को तो कैरी कर रहे हैं, लेकिन वो बी वन और बी थ्री में नहीं आते हैं, यानी जो उसमें लॉस है वो कम से कम हुआ, पचास हज़ार से भी कम हुआ, उसमें कोच भी डिटैच नहीं करना पड़ा, तो वो बी फाइव में आ जाएगा। बी सिक्स भी सेम वही चीज़ है, लेकिन इसमें जो ट्रेन होती है वो नॉट कैरिंग पैसेंजर होती है और वो बी टू और बी फोर के क्राइटेरिया में फिट नहीं होती है। बी सेवन वो होता है जो आग लगती है मार्शलिंग यार्ड में या लोको यार्ड में या साइडिंग में, इसमें कोई भी ट्रेन इन्वॉल्व नहीं होती है। क्लास सी आपको पता है लेवल क्रॉसिंग पे जो ACCIDENT होते हैं उसको क्लास सी में रखते हैं और इसके पार्ट हैं सी वन से लेकर सी नाइन तक। तो सी वन में क्या है कि कोई ऐसी गाड़ी जो पैसेंजर को कैरी कर रही है, ये मैंड लेवल क्रॉसिंग पर इसका ACCIDENT हो जा रहा है, जिसके कारण या तो कोई ह्यूमन लाइफ का लॉस हो रहा है या कोई गंभीर रूप से घायल हो जा रहा है या रेलवे की प्रॉपर्टी डैमेज हो रही है या ट्रैफिक इंटरप्ट हो रहा है, तो इसको क्लास सी वन में रखा जाता है। क्लास सी टू में ट्रेन जो पैसेंजर को नहीं कैरी कर रही है, वो अगर मैंड लेवल क्रॉसिंग पर उसका ACCIDENT हो जा रहा है, जिसके कारण कोई ह्यूमन लाइफ का लॉस हो रहा है या कोई गंभीर रूप से घायल हो जा रहा है या रेलवे की प्रॉपर्टी का डैमेज होता है या ट्रैफिक इंटरप्ट होती है, तो उसको क्लास सी टू में रखा जाता है। क्लास सी थ्री में कोई ऐसी ट्रेन जो कि पैसेंजर को ले जा रही है और उसका ACCIDENT अनमैंड लेवल क्रॉसिंग पर होता है और जिसके रिजल्ट में कोई ह्यूमन लाइफ का लॉस होता है या कोई गंभीर रूप से घायल हो रहा है या रेलवे प्रॉपर्टी डैमेज हो रही है या ट्रैफिक इंटरप्ट हो रहा है, तो उसको क्लास सी थ्री में रखते हैं। क्लास सी फोर, इसमें ऐसी ट्रेन जो पैसेंजर को नहीं ले जा रही है उसका ACCIDENT होता है अनमैंड लेवल क्रॉसिंग पर, जिसके कारण कोई ह्यूमन लाइफ का लॉस हुआ हो या कोई गंभीर रूप से घायल हुआ हो या रेलवे प्रॉपर्टी डैमेज हुई हो या ट्रैफिक इंटरप्ट हुआ हो, तो इसको क्लास सी फोर में रखते हैं। सी फाइव में ऐसी गाड़ी जो पैसेंजर को ले जा रही है और वो मैंड लेवल क्रॉसिंग पर उसका ACCIDENT होता है, लेकिन वो सी वन क्लास में नहीं रखा जा सकता है, तो उसको क्लास सी फाइव में रखते हैं। सेम ऐसे ऐसी कोई ट्रेन जिसमें पैसेंजर नहीं है और वो मैंड लेवल क्रॉसिंग पर उसका ACCIDENT हो जा रहा है, लेकिन उसको सी टू क्लास में नहीं रखा जा सकता है, तो उसको सी सिक्स में रख लेते हैं। अब सी टू क्लास में क्यों नहीं रखा जा रहा होगा? या तो वहाँ कोई ह्यूमन लाइफ का लॉस नहीं हुआ या गंभीर रूप से कोई घायल नहीं हुआ और रेलवे की प्रॉपर्टी भी डैमेज नहीं हुई है और ट्रैफिक भी इंटरप्ट नहीं हुआ है, तो उसको क्लास सी सिक्स में रख लिया जाएगा। सी सेवन में पैसेंजर ट्रेन जो है वो अनमैंड लेवल क्रॉसिंग पर उसका ACCIDENT होता है, लेकिन वो सी थ्री क्लास में नहीं रखा जा सकता है, तो उसको सी सेवन में रखते हैं। ऐसे ही कोई ऐसी गाड़ी जिसमें पैसेंजर नहीं है और वो अनमैंड लेवल क्रॉसिंग पर उसका ACCIDENT हो रहा है, जिसको कि सी फोर क्लास में नहीं रखा जा सकता है, तो उसको सी एट में रखते हैं। और सी नाइन में शंटिंग इंजन या व्हीकल जो है वो रोड ट्रैफिक से ACCIDENT हो जाता है लेवल क्रॉसिंग पर, उसको सी नाइन में रखते हैं। क्लास डी डिरेलमेंट से है, इसमें डी वन से डी सिक्स तक कई क्लास हैं। डी वन क्या होता है कि कोई पैसेंजर कैरिंग ट्रेन है और उसका डिरेलमेंट होता है, जिसके रिज़ल्ट में कोई ह्यूमन लाइफ का लॉस हो जाए या कोई गंभीर रूप से घायल हो जाए या रेलवे की प्रॉपर्टी डैमेज हो जाए दो करोड़ रुपए से अधिक का, या 24 घंटे से ज़्यादा हमारा ट्रैफिक इंटरप्ट रहना हो, तो वो डी वन में रखा जाता है। अगर वो ट्रेन पैसेंजर कैरिंग ट्रेन नहीं है, बाकी सारे चीज़ वही फुलफिल कर रहा है, यानी ह्यूमन लाइफ का लॉस हो रहा है या गंभीर रूप से कोई घायल हो रहा है या दो करोड़ से ज़्यादा का रेलवे प्रॉपर्टी डैमेज हो रहा है या चौबीस घंटे से ज़्यादा ट्रैफिक इंटरप्ट हो रहा है, तो उसको क्लास डी टू में रखा जाता है। और अगर पैसेंजर कैरिंग ट्रेन का ही डिरेलमेंट हो रहा है लेकिन वो डी वन में नहीं रखा जा सकता है तो उसको क्लास डी थ्री में रख देंगे। और अगर कोई ट्रेन जो कि पैसेंजर को नहीं ले जा रही है और उसका डिरेलमेंट होता है और वो डी टू में नहीं रखी जा सकती है, लेकिन रेलवे की प्रॉपर्टी का लॉस होता है और ट्रैफिक भी इंटरप्ट होता है, तो उसको क्लास डी फोर में रख लेते हैं। और अगर किसी ऐसी ट्रेन का डिरेलमेंट होता है जो कि पैसेंजर को नहीं ले जा रही है और उसको डी टू और डी फोर में नहीं रखा जा सकता, तो उसको डी फाइव क्लास में रख लेते हैं। और कोई भी डिरेलमेंट जो कि मार्शलिंग यार्ड में होता है, लोको यार्ड में होता है या साइडिंग में होता है, जिसमें कोई भी ट्रेन इन्वॉल्व नहीं है, तो इसको क्लास डी सिक्स में रखा जाता है। क्लास ई होता है अदर ट्रेन ACCIDENT. इसके दो पार्ट हैं, E one and E two. E one में क्या होता है, इसमें कोई रनिंग ट्रेन किसी ऑब्स्ट्रक्शन से टकरा जाती है लेकिन वो क्लास सी में नहीं आ रही है और जिसकी वजह से ह्यूमन लाइफ का लॉस हो जा रहा है या कोई गंभीर रूप से घायल हो रहा है या रेलवे प्रॉपर्टी डैमेज हो रहा है या ट्रैफिक इंटरप्ट हो रहा है, तो उसको ई वन में रखा जाता है। और अगर कोई ऐसा ACCIDENT है जिसमें कोई रनिंग ट्रेन किसी फिक्स स्ट्रक्चर से टकरा रही है लेकिन ना तो उसको क्लास सी में रख सकते हैं ना ई वन में रख सकते हैं, तो उसको क्लास ई टू में रखा जाता है। तो क्लास ए से क्लास ई तक ट्रेन ACCIDENT और यार्ड ACCIDENT में होते हैं।
इंडिकेटिव ACCIDENT, इक्विपमेंट फेल्योर और अनयूजुअल इंसिडेंट, इसमें जितने भी क्लास के ACCIDENT आते हैं उनके बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे, वरना ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.